प्रदेश में सत्ता और संगठन में बदलाओ की सुख बगाहट इन दिनों चरम पर है। इसी बीच, PCC चीफ वा उपुक्या मंत्री सचिन पाइलेट द्वारा सौंबार को पैट्रोल डीजल के दामों में बड़ोत्री को लेकर, कॉंग्रिस द्वारा दिये गए धरने में प्रिवहन मंत्री प्रताप सिंग खजरयवास को लेकर दिया गया बयान राजनीतिक गल्यारों में चर्चा का विशेब बना हुआ है। पाइलेट ने कॉंग्रिस के धरने के दोरान अपने संबूधन में कहा कि, पाइलेट ने आगे और प्रताप सिंग खजरयवास के लिए क्या क्या कहा, जानी खली देखे पॉलिटॉक्स की इस खास रिपोर्ट को. ये है टॉक्स न्यूज नेट्वर्प और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीति का कच्चा चिठ्था. सचिन पाइलेट ने धरने में परिवहन मंत्री और जैपुर जीला कॉंग्रेस अध्यक्ष प्रताप सिंग खचरीयवास के द्वारा दिये जोशिले भाशन पर टिपड़ी करते हुए कहा कि, मैं प्रताप जी का भाशन सुन रहा था, मुझे लगता है कि हमें हर छे आठ अपते में कोई न कोई कारिक्रम करना चाहिए, क्योंकि इससे गला साफ हो जाता है, मंत्राले में बैठे बैठे बहुत दिरे दिरे बोलना पड़ता है, भहुत जी जी करना पड़ता है, यहाँ असली ताका थे, हम सब लोग जो यहाँ मंत्री बने बैठे हैं, विधायक बने बैठे हैं, यह सब कार्य करताओं की महनत से है, आप सब लोगों ने मुद्दे को लेकर हमेशा हमारा साथ दिया है, आज भी वह मुद्दे हमसे दूर नहीं है, इससे पहले कॉंग्रेस के बन दक्ष प्रताप सिंग घचरियवास साइकल पर चलकर यहाँ धरनी तक आये हैं, मैंने प्रताप जी से कहा, पसीना भहुत आ गया होगा आपको, तो प्रताप जी ने कहा, अध्यक्ष जी ऐसा नहीं है, मैं आया साइकल पर हूँ, वापस भी अपने घर तक साइकल भरी सचीन पाइलिट के इस दक्तत्व से धरने में मौझूद सभी नेताओं और कारेकरताओं ने जम कर ठाहा के लगाए, पॉलिटक्स बेरो, जैपूर